किसानों के लिए बिल पारित हुआ संसद भवन में और देश विरोधी ताकतें जो है वो एकत्रित होने लगी। जो किसान विरोधी ताकतें हैं वो एकत्रित होने लगी। कोई बिल फाड़ रहा है, कोई माइक छीन रहा है। भाई एक महाशय ने तो हद ही कर दिया। देखिए ट्रैक्टर जला दिया, बोल रहे हैं हम किसान हैं। अब एक बात बताइए, एक किसान है तो किसान पैसों की कीमत समझता है। हम खुद ही किसान हैं, हम पैसों की कीमत समझते हैं। अब ये देखिए सात सात लाख आठ आठ लाख की ट्रैक्टर है। अभी मान लीजिए पुराना हो गया, पुराना हो गया तब भी उसकी कीमत कम से कम दो से ढाई लाख है। भाई पूरा सिस्टम लेके तो पड़ ही जाता है ना। अभी पुराना हो गया तब भी दो लाख की है वो। अब दो लाख की ट्रैक्टर कोई मतलब प्रधानमंत्री का विरोध करने के लिए फूक देगा क्या? कोई किसान फूक देगा? किसी किसान के पास इतने पैसे हैं जो दो लाख की ट्रैक्टर प्रधानमंत्री मोदी का विरोध करने में फूक दे? भैया हमें तो ना लगता, हमें तो ना लगता कि कोई किसान फूक सकता है। कोई भी किसान नहीं फूक सकता भाई। मतलब राजनीति करने के लिए किसानों को रोड पे ला देना, राजनीति करने के लिए किसानों पर लाठी चार्ज करवा देना, राजनीति करने के लिए किसानों से बसें फुकवा देना, राजनीति करने के लिए प्रधानमंत्री को गाली दिलवा देना, राजनीति करने के लिए अलग अलग तरीके के हथकंडे अपना देना। भैया कहाँ का नियम है ये, थोड़ा हमें भी बता दीजिए। मतलब किसानों को बदनाम करने की जितनी जितनी ठेका ले रखे हैं ना, आप लोग ही ले रखे हैं। अब सोचिए कि किसान अगर ट्रैक्टर जला देंगे तो क्या किसान के पास कमी है क्या पैसों की? हद करते हैं आप लोग, बोलते किसान ट्रैक्टर जला रहा है। देखिए ये स्क्रीन पर भी चल रहा होगा ट्रैक्टर की फोटो कि ट्रैक्टर जल रहा है। कोई किसान जलाया या नहीं? राजनेता है अप, अपना ट्रैक्टर भिजवा दिए कि भाई लो फूक दो, कम से कम मोदी का इस तरीके से भी तो थोड़ा विरोध हो जाए। भैया हमारे किसान इतने बुड़बक नहीं है, इतने बकलोल नहीं है हमारे किसान। सबको पता है सिस्टम क्या चल रहा है, सबको पता है कि जो प्रधानमंत्री जी है ना, ये हमेशा देश की भले की सोचते हैं, सबको पता है। निजीकरण का क्या हुआ वो तो हम बता ही देंगे कि निजीकरण लाना क्यों जरूरी था, हर चीज का प्राइवेट जो किया गया है ना वो क्यों जरूरी था, ये हम बताएंगे। अब जब प्रधानमंत्री जी डायरेक्ट बोल रहा है कि हम फसल खरीदेंगे, जो सरकार है सरकार फसल खरीदेगी, धान है, गेहूं है, मकई जो बाजरा जो भी है ना, सरकार खरीदेगी धान गेहूं। भाई जब सरकार खरीदेगी उसे राशन के तौर पर गरीबों में दिया जाएगा। जो एपीएल बीपीएल वो कार्ड वगैरह होता है ना, राशन मिलता है, उसमें दिया जाएगा। मतलब इसमें भी मिर्ची लगती है यार, कहाँ से मतलब इतना दोगलापन लाते कहाँ से हो हम्म?
अभी हम बोल देंगे तो बुरा लग जाएगा, जो हम दुबे बाड़ी प्रारंभ नहीं करना चाहते। बाकी हमारे किसान सब कुछ समझते हैं, जितने हमारे भाई बंधु हैं सब जानते हैं सिस्टम क्या चल रहा है, देश विरोधी कौन है, हैं? समझे हो ना? बाकी जय श्री राम, हर हर महादेव।